मेरे पास कोई और उपाई नहीं था आप सबको रोकने का अगर मैं आप सबको यहाँ पर नहीं बानता तो अन्य नगरवासी भी संकट में पड़ जाते अब आप सब यहीं रहिए मैं आपके उपचार की व्यवस्था करता हूं कि इनके नेत्र पहले ऐसे नहीं थे विश्याक्त होने के कारण ऐसा हुआ है कि मेरे मित्र भी ऐसे हो गए थे पंचपन में उलजे रहने के कारण मैं उन पर ध्यान नहीं दे पाया मैंने तो उन्हें राजभवन अर्थात राजभवन में भी संकट आ सकता है मेरी माँ और नानी पर भी मुझे वहां पर जाना ही होगा तुम सब कुछ खापी लो तो तुमारा मन भी शांत हो जाएगा और भै भी दूर हो जाएगा यह कुछ असामन इसे क्यों लग रहे हैं हो सकता है नाक कब है अब तक इनके मन से गया नहीं यह क्या हुआ तुम सब को कि लिखडशों हो तुम लिएभा नहीं झाफ जिएभा टको को हुआर नहीं में खाफ नहीं पंचफ़न के विश्का प्रभाव इन्हें रोकना होगा यह तो मुझे त्रही कर रहा हो पंचफ़न अपने मिट्थियों का आवान कर रहा है माँ अब हनुमान के मित्रों के साथ यहां कुछ विशेश बात है आप कुछ बोल क्यों नहीं रही है क्या हुआ मा सब ठीक तो है अब होगा सब ठीक मा यह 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 क्या कर रहे हैं आप यह हनुमान के मित्र वन से आये हैं लगता है उस नाग में ने विशाक्त कर दिया है जब आये थे तो असामान्य लग रहे थे और मा को इन भलकों ने अब अश्य ही मा भी विश के प्रभाव में ही है मुझे शीग्रे ही कुछ करना होगा अन्य था यह मुझे भी झाल प्रेण से चाहई जो यह मुझे विश ने विश करना है बढे ऋश्य है भी रहे रहे यह मुझे विशाओंवे ही कर दो भी प्रभाव में है झाल अश्य है अब मा को कैसे रोग। इन्हें चोट लग गई तो रोग जाए नानी आप विश्च के प्रभाव में हैं आप मा के पास मत आये अब तुम सब मेरे वश्च में हो। और कैसरे शेगरी तुमारा पुत्र भी मेरे वश्च में होगा। और तब दया करूँगा मैं तुम दोनों पर। मक्त कर दूँगा मैं तुम्हें। मक्त कर दूँगा इस संसार से। अंत कर दूंगा मैं तुम दोनों पिता पुत्तर का अतिवाल लेकर आता ही होगा हनुमान को तुम दोनों का अंत उसके बाद सुमेरू का अंत तो मेरे दास ही कर देंगे यही तो मेरा परम लक्ष है नानी मा विशाप्त हो गई और तुम्हारे सभी मित्र भी उनको ग्यात ही नहीं है कि वो क्या कर रहे यदि उन्होंने नानी मा कोई कोई शती पहुंचाई तो मा वे नानी को कुछ नहीं करेंगे और आप भी चिंता मत करिये हमारे राजव्यत जी मेरे मित्रों का उप्चार भी कर देंगे और नानी भी स्वस्थ हो जाएंगी है अनुमार पुत्र तुमने मेरे रक्षा की अपनी मा के प्राण बचाए नानी के चिंता है तुम्हें और तुम अपने मित्रों को स्वस्थ करने की सोच रहे हैं तो मैं संसार में कुछ भी प्राप्ट कर सकता हूं बस आप मुझे छोड़ कर मत जाना मा ये सब जो हो रहा है ना उस पंचभन नाक का किया हुआ है ना जाने क्यूं वो हमारे सुमेरू का बिनाश करना चाहता है हमारे सुमेरू राज्य की सुक सम्रिधी देख कर ही तो सब इस पर बुरी दृष्टी डालते हैं किन्तु मैं यू राज हूँ यहां का मेरा करतव्य है राज्य की रक्षा करना किन्तु ये तो बताओ बन में क्या हुआ मां कि तो तुम्हारे पिताश्री कहां है तो तुम्हारे साथ ही गए थे पलपलपलपलप अच्छी करते रहोगे यहां अगे कुछ मताओंगे भी कि तुम क्या कहना महाराज किसी को वो वो पंचपल क्या हुआ पिताश्री को वो महाराज को उठा कर लेगिया पल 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 महाराज को भी विशाथ कर दिया है उस पंचपल ने बगवान यह क्या हो गया मैं करूंगा मा मैं लाओंगा पिताश्री को सुरक्षित मैं करूंगा मा मैं लाओंगा पिताश्री को सुरक्षित आओ हनमान, चलो शिक्र चलो हनमान, अथी शिक्र वहाँ तुम्हारे पिताश्री प्रतिक्छा कर रहे हैं चलो चलो जे ही कि प्रतिक्छी जे व Capital बढर हेरी कि भी प्रतिक्छी कर रहे हैं कर रहे वाँ वेचा हुछ अुम्हारीक्छा व्रिशास उडाए़ बढर है भी है वहाँ कर बढर है का झालो जय है जल, जल चाहिए, जल, जल चाहिए मुझे, सेविका, जल ले करां, जी माँ, जल, जाहिए, जल चाहिए, जल, जाश लगी है, हाँ, यह सुब क्या हो रहे महारानी जी? महारानी जी, हमारी या माननेता है कि दोना आतों पर दिया जला कर आज की दिन शियू जी की पूजा करेंगे तो उसकी इच्छा वश्य पुर्यू आज? क्यों आज क्या है ऐसा? आज पुर्णी मा है महारानी जी पुर्णी मा है हनुमान के लिए मैं तुम्हें पुर्णी मा तक का समय और देता हूँ पुर्णी मा के पश्चाद तुम इस दित्वी पर एक शन भी और नहीं रह पाँ मुझे लोटना होगा हे इश्वर यदि आपकी यही इच्छा है तो यही सही किन्तु यदि आज एक इच्छा पूरी हो सकती है तो मेरी यही इच्छा है कि मेरे स्वामी सुरक्षित हो सुमेरों के सारे लोग स्वस्थ हो जाए मैं यहां से जाने की पीड़ा सहलोंगी प्रभू किन्तु मेरे युवराज की सुरक्षा कीजे इस संदेरे में तो कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है जी स्वामी जी स्वार पंच फन पांच फन वाला मायावी नाग पांच नाग मणियां जिसकी आसुरी शक्ति का स्तोत्र हैं जिसके पांच फनों से उस्तर्जित विश मनुष्य के मस्तिश्क को विकृत करके उसे अपना दास बना लेता और यदि वो चाहे तो उसके प्राण ले सकता उसे कंकाल बना सकता उसे भश्म कर सकता उसे लंकेश रावन ने सुमेरु भेजा हनुमान और सुमेरु वासियों का विनाश करने के लिए और उसने आते ही अपनी विनाश लीला आरंब कर दी नदी के जल को विशैला कर दिया को विशाक्त करके अपना दास बना लिया तब सुमेरु वासियों को जल उप्रब्द कराने के लिए हनुमान ने अपनी दिव्वे शक्ती से पुवा मना दिया इधर अंजना चिंतित थी अज इंद्र ने अंजना को केवल पूर्णिमा तक का समय दिया था उसके पसचार अ पंजफन के विश का कोई प्रभाव नहीं पड़ा और अंतत है उसे अपने प्राण बजा कर भागना पड़ा किन्तु इस युद में हनुमान के मित्र विश के प्रभाव में आ गए और उधर महराज केशरी अपने मंतरी सेनापती और अन्य सैनिकों के साथ पंजफन को पड़े इधर पंजफन ने भी विशाक्त हुए सुमेरु वासियों को आकरमन के लिए भेज दिया देखते ही देखते विशाक्त हुए सुमेरु वासियों ने उन सब पर आकरमन करके उनको भी विशाक्त कर दिया हनुमान ने कुछ गाम वासियों को तो बांद दिया किन्त इस बार हनुमान के विरुद उसने बहुत भयंकर वियू रचना बना रखी थी जिस जाल में हनुमान को उल्जाना था उसकी कल्पना तो स्वयम हनुमान ने भी नहीं की थी किन्तु इसी महा लिला से ही हनुमान का महा कल्यान कारी नाग मेखला अफ़तार हुआ इस संदेरे में तो कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है वाहति बल वाहति अनुमान को मेरे चंगुल में लेही आए बल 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 अब होगा तुम्हारा अंत हनुमान क्यूं धक्का लगा सुनकर हाँ अतिवल मेरे साथ मिला हुआ है जक्का नहीं तो मुझे तो पहले ही ग्यात हो चुका था कि ये अतिवल तुम्हारे साथ है अनुमान नजाने कितने ही जी चलतुओं कि हापत्या की है इसने इसे चोड़ना मत दन्दित करो दन्दित करो इसे अतिवल को इतना कुछ कैसे ग्यात है इसके बारे में ब्राम हुआ है तुम्हें पंचपन अतिवल मुझे यहां नहीं लाया है मैं अपनी इच्छा से आया हूँ यहां पर रोगो तुम लोग नहीं अनुमान को तो मेरा एक विशेश आज्याकारी दास मारेगा केश्री पेटाश्री ठहर जाओ मेरे निकट मताओ अब लगा धक का तुम्हें तुम्हारे पिताश्री मेरे अधीन है अब मेरे आज्याकारी दास और अब देखना कैसे तुम भी मेरी आज्या मानते हो अब सुनो तुम्हारी देह पर विश्च का प्रभाव नहीं पड़ा किन्तु विश्च देह के भीतर चला गया तु अगनी से अप्रभावित रहते हो तुम्हें किन्तु जब लावा देह के भीतर गया था तब तुम पर लावा का प्रभाव तो पड़ा ही था है ना तिवल अब तुम अपने पिता श्री के हाथों पियोगे ये विश्च मेरा युगों पुराना विश्च यविश्च का प्याला ग्रहन करो पुत्र हनुमाद ये विश्च का प्याला ग्रहन करो पुत्र हनुमान पिता श्री भी पंचपन के विश्च के प्रभाव में आ गए अतिबल तुम तो बता रहे थे कि हनुमान अपने माता पिता का आग्या कारे पुत्र है किन्तो ये तो अपने पिता की आग्या ही नहीं मान रहा ये विश्च का प्याला ग्रहन करो पुत्र हनुमान लो पुत्र खीर काम पिता श्री मैं आपकी हर आग्या का पालन करूंगा पिताश्री मैं आपकी हर आग्या का पालन करूंगा अब पुत्र को स्वयम अपने हाथों से विश्च पिलाएंगे पिताश्री अब अपने पुत्र को सुयम अपने हाथों से विश्च पिलाएंगे पिताश्री ्गल्वल्ड्ज कि अपने ही हुआहुआН माँ कि अज थेताश्र को मेरा लाइ हे प्रभु सुमेरु के सभी वासियों के रक्षा करना अब तुम पीछे हट जाओ के सरी तुम्हारा कारिय समावध हुआ अब तुम्हारी वर्दानी शक्तियां भी तुम्हें नहीं बचा पाएंगी अब होगा तुम्हारा अंत हनुमान अंत होगा तुम्हारे पिताश्री का अंत होगा सारे सुमेरु वासियों का विनाश महा विनाश मेरे दासों जाओ विनाश कर दो सबका अंत कर दो सबका हाकार मचा दो पूरे सुमेरु में मैं पंचपन को ऐसा नहीं करने दूँगा चूग गये पुना हमारो किस पर हाथ उठाओगे किस पर प्रहार करोगे मुझ पर या अपने पिता श्री पर तुम कुछ नहीं कर पाओगे हनुमान मेरा विष्ट तुमारे प्राण हर लेगा यहां तुम मरोगे और वहां तुमारे राजभवन में मिरदास उसी और बढ़ रहे हैं तुमारी नानी को मारेंगे तुमारी मा को भी मार डालेंगे कोई नहीं बचगा राजभवन में हनुमान एक बार तुमने मुझे परास्त किया था किन्तु अंतिम विजय तो मेरी ही होगी महारानी जी विशाक नगर वाजी भवन की ओर आ रहे हैं तुम सब दर्वाजे और खिड़किया ठीक से बंद कर दो जी महारानी जी प्रभू इस संकट को हरूँ मेरे स्वामी साकुषण और हनुमान पुत्र विजय हो बस हनुमान कुछ अंतिम पल बचे हैं अपने माता पिदा का समारण कर लो कर लो कर लो कर लो कर दो कर लो कर दो झाल झाल क्या करूँ इस्थिती तो बिगड़ती ही जारी है कहां छुप गए पंच्भान सामने आकर सामना करो अजीम माया विशक्ति प्राप्त हो चुकी है इन मणियों से अब मानव रुप में ही तुम्हारा सामना करूंगा हनुमान मेरे दाजों आकरमन कर दो हनुमान पर मैंने एक्षदी भी नहीं पहुंचा सकता और इन्हें रोपना भी आविशक है काल ही मुझे कुछ करना होगा मारानी जी वो किसी भी ख्षण यहां आ सकते है जाओ तुम सब जाकर छुप जाओ जाओ कि आप लोग मुझे क्षौमा कर दीजिए पीछे से वार करता है कायर पीछे से वार करने वाले एक योध्धा को यह शोभा नहीं देता झाल बाल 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 कि इन पांच मनियों में ही कुछ है जो पंचपन के साहता कर रहा है इसके पांचपन से निकले हुए पांच भेन प्रकार के विश्का रंग और इन पांच मनियों का रंग समान है इसका अर्थ है कि इस पंचपन के हर एक भन का संबंध एक मनी से है इन्हें नश्ट कर दूं तो तुझे दंड दूंगा हनुमान मेरे दासों हनुमान के पिता केसरी का अंत कर डालो मौत डालो इसे पिताश्री अपने पिताश्री को बचाने के लिए तुम्हें पहले मुझे मारना होगा बंत करना होगा मेरा, जामना करना होगा मेरा तब तुम उन तक पहुचपाओगे अनुमान ये तो पिताश्री के समीप पहुच रहे हैं मुझे शीग रही कुछ करना होगा बंच्पाँण है झाल आपार पिर गंस तुर समय कोशित थिस दुख है यह फिर से सर बन गया यह मनिया देखता हूं क्या होता है तेखता है मा, पीछे हड़ जाइए. पीछे हड़ जाइए, मा. जाइए, मा. पीछे हाँ. जाइए, मा. पंचपन की पांच मनिया तो यह मनिया ही है इसकी शक्ति का रहस्य लगता है इसके प्राण भी इन पांच मनियों में ही बसे हैं प्राण जो यह मनियों में ही इसके इसकी शक्ति का रहस्य लगता है इसकी अगया है इसकी शक्ति का रहस्य लगता है इसकी यह जड़ से हैं मेरा पुत्र के प्राण मत हरो शमा कर दो इसे यह सब इसके आसुरी वृत्ति के कारण हुआ है मैं आपको वचन देती हूँ मेरा पुत्र आसुरी वृत्ति त्याग देगा और अब वो किसी को कश्ट भी नहीं पहुचाएगा और अगर आप यह मढ़ी तोड़ देंगे न तो मेरे पुत्र के मृत्ति हो जाएगी यह पुत्र है मेरा और एक मा कैसे अपने आखों के समक्ष अपने पुत्रों को मरते हुए देख सकती है अगर आपको दंड देना है तो मुझे दीजिए मेरे पुत्र को जोड़ दीजिए है पुझे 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 आपके रुद्रांश ने तो आपके समान ही नाग को धारन कर लिया है नाग मेखला अफ्तार धारन कर लिया है अनुमान में युवराज अनुमान मेरे पुत्र पंच फन को अपने अपने देह पे धारन करके नाग मेखला रूप धारन किया है कि उनका वच्चन निभाने के लिए तुम्हें अपने राक्षे सीवरिती को त्याग देना होगा त्याग करके सच्चाई और न्याय के मार्ग पर चलना होगा हनुमान आपके स्पर्श मात्र से ही मेरे पुत्र में परिवर्तर आ गया है जिन पिता की आगया से मैंने विश पी लिया था उन पिता ने मुझे एक सीख भी दी थी कि बुराई को अच्छाई से ही जीता जा सकता है जो अच्छे होते हैं उनसे तो सब अच्छा वेहवार करते ही है किन्तु जो बुरे होते हैं उनसे अच्छाई करो तो वो भी अच्छे बन जाते है जे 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 पिटाश्री पिटाश्री पिताश्री पिताश्री एकाय क्या हो रहा है इन सबको बलबला बलबल यह क्या होने लगा इन लोगों को सब मुर्चित क्यों हो रहे हैं यह क्या हो रहा है सब स्वस्त लग रहे थे यह एकाय क्या होने लगा पिताश्री हनुमान अब जो सोच रहे हो वो सत्य है यह सब विश्का ही दुस्प्रभाव है मैंने इसे समझाया था कि तुम्हारे विश्का परिणाम बहुत ही भयानक होगा तुम अपने विश्का परियोग केवल अपने प्रान बचाने में करना परन्त यह नहीं समझा यह सब इसी का परिणाम है जो आज सभी के प्राहन संकट में आ गए है हाँ मेरे ही विश्च से यह सब विशाक्त हुए किन्तो बड़े ही दुख के साथ मुझे यह कहना पड़ रहा है कि मैंने इस विश्च के प्रभाव से मुक्त नहीं कर सकता यह सब किसी पर अपने विश्च का प्रभाव तो नहीं डाल सकेंगे किन्तु जो विश इनके भीतर गया है, वो इनके प्राढ हर लेगा, बस कुछ समय और ये जीवित रहेंगे हे भगवान, इनकी ये ही दशा रही तो अनर्थ हो जाएगा किस से उचार कराओ इनका ये सब ऐसे ही संकट में बड़े हुए कि तो कोई तो अपचार होगा इनका भोलो पंचपन, कोई तो अपचार होगा क्या हुआ पंचपन, बता क्यों नहीं रहे हो, क्या है कोई उपाय हाँ, उपाय तो है किन्तु ना होने के समान देट्य गुरु शुक्राचारी वही इस विश्च का उचार अपने संजीवनी विद्ध्या से कर सकते हैं कि तो देट्य गुरु शुक्राचारे तो असुरो और देवताहों के गुरु है वो किसी भी परिस्तिती में इनका उप्चार नहीं करेंगे कोई अन्य उपाए भी तो होगा तो मैं कैसे अपने पिता को सकुषल अपने साथ ले जा पाऊंगा कैसे सभी सुमेरु वासियों की रक्षा कर अपना युवराज धर्म निभाऊंगा हे प्रभू हे भोले बाबा कोई तो उपाए होगा जिससे मैं इन्हें स्वस्त कर पाऊं प्रणाम देवगुरु प्रणाम देवगुरु ग्रियस्पति आइश्मान भाव इस विष का एक उपाय है हन्मा यह उपाय है प्रवाल दूइप प्रवाल दूइप किन्तु हाँ जाकर लोटना तो असंभाव है आव यह म啊 Ä आव यह przyंब। क्रव खब रहे है बाँ उठे मा, संभालिये मा किन्तु सब बहुत निर्बल लग रहे है जैसे इनकी दे, इनकी दे शक्ति हीन हो गया हनुमान और माहराज ना जाने कहां है क्या हुआ होगा उनके साथ इस विश का एक उपाय है हनुमान यह उपाय है प्रवाल द्वीप प्रवाल द्वीप किन्तु हाँ जाकर लोटना तो असंभव है लोटना क्या वहां तो जाना ही बाप दुर्गम है सत्य कहा तुमने पंचफन किन्तु निश्पाप बालग ब्रह्मचारी वह त्रदेव ही वहां जा सकते हैं तब तो मैं अवश्य जाऊंगा वहां कहां स्थे थे प्रवाल द्वीप यहां से दक्षेपूर्व में सौ योजन की दूरी पर इस्तित प्रवाल द्वीप जहां पर लाल रंग का विशेली करणिया पुश्प पाये जाता है उसी से इन सब का उपचार हो सकता है किन्तु इसमें तो अधिक समय लग जाएगा जबकि सुर्यास्त होने से पहले यदि इन सब का उपचार नहीं हुआ तो इन में से किसी के भी प्राण नहीं बचेंगे प्रवाल द्वीप की रक्षा एक ब्रम्हर आक्षस करता है वहां जाकर कोई वापस नहीं लौटा है मेरे लिए एक एक्षन बहुत मुल्यवान है पुत्र हनुमान, सावधानी और धैर्य से कारे लेना पुत्र हनुमान हनुमान, आप अपना ध्यान रखना इन सब पे तो मेरे पुत्र ने मात्रत अपने विश्का छिड़का हुई किया है पर आपने तो विश्का पान किया है आप मेरी चिंता मत कीजिये आप दोनों इन गांवालों का ध्यान रखिये मैं अभी प्रवाल दीब से होकर आता हूँ सुर्यस्त से पहले ही लोटाना अन्या था इनके प्राण बचाना असंभव हो जाएगा अब इन सब का जीवन तुम्हारे हाथों में है कि अवाश्य कि अवाश्य कर दोनों ही नश्वर है स्वपन के समान शनिक इन्तु दोनों ही कर्म के अधीन है जिस प्रकार उचित दिशा में कर्म करने से संपत्ति के सुक की प्राप्ति होती है उसी प्रकार उचित दिशा में प्रयास करने से विपत्ति के दुख को भी दूर किया जा सकता है हनुमान के समक्ष तो महाविपत्ति मूबाय खड़ी थी किन्तु हनुमान बिना शितिल हुए अपने कर्म पत पर निकल पड़े थे क्योंकि कर्म से ही लक्षे की प्राप्ति होती है और जो अपने कर्म को छोड़कर आलस्य का आवरण ओड़कर निश्क्रिय पड़ा रहता है वो अपने अनमोल जीवन को नश्टो करता ही है दूर गती को भी प्राप्त होता है यह हनुमान को क्या हो गया? यहां से निकला भी? किन्तो मुझ से मिलना तो दूर इस और देखा तक नहीं अवश्य ही कुछ अन्होनी हुई है सुमेरू? सुमेरू में अवश्य ही कुछ हुआ है अब तक तो सुमेरू का बिनाश हो चुका होगा आप यहां हस रहे हैं मयासूर जी? वहां हनुमान पंच फन को परास्त करके उसे अपना मित्र बना लिया है और अब उन सब को विश्य से मुक्ति धिलाने के लिए प्रवाल दीप जा रहा है मायासूर रोकना होगा उसे जाईए और उसे रोकिये ताकि वह विश्य लेकरने पुष्प लेकर ना लोड़ सके और यदि तुर्यास्त होने से पहले हनुमान को रोक लिया तो समस्थ छुमेर उबासी और महाराज के सरी सब के सब मारे जाएंगे और वो वह नर्बालत पुरी तरह से टूट जाएगा बल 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 जाएगे जाएगे रोकिये उसे स्वामी ये क्या हो गया है आपको आप तो सुमेर उबासी नहीं है कौन है आप प्रणाम महारानी जी मैं पंच फन हूँ वही माया विनाग जिसके कारण सब विशाक्त हुए हैं किन्तो अब मुझे अपने भूल का आभास हो चुका है आप सब भैभित मत हो ये ये सब शिगरी स्वस्थ हो जाएंगे योवराज हनुआन प्रवाल दूइब गय हैं चमतकरी विशल्य करने पुष्प लाने वो समय रहते पुष्प ले आएं तो ये सब स्वस्थ हो जाएंगे मुझे क्षमा कर दीजे महारानी जी मैं अपने किया पर लज्जित हूँ आशा है हनुमान समय रहते पुष्प ले आएंगे ये प्रभू हनुमान शीगर ही विशल्य करने पुष्प ले कर लोट आएंगे क्रिपा करना भोले रात अब क्या करूँ के सोर जाओं प्रवाल द्वीप ये है या वो दोनों द्वीप तो एकी समान दिख रहे हैं किन्तो अब कैसे ग्यात होगा कि कौन सा द्वीप प्रवाल द्वीप है क्या करूँ किस से पोछूँ अब मैं यूराज हनुमान प्रवाल द्वीप प्रवाल द्वीप से विशेले करनी पुष्प लाना है किन्तो मुझे ग्याती नहीं कि प्रवाल द्वीप कहा है वो द्वीप देख रहे हैं आप वो द्वीप ही प्रवाल द्वीप है धन्यवाद प्रणाम हमने तुम्हें उस मार्क पर भेजा है जहां तुम्हें विशले करनी पुष्प नहीं मृत्यू मिलेगी भयानक मृत्यू उबेपला शीम्हें अबीपली असमान वस्ता में हमराच महाराज की दाशा बिगड़ती जा रही है उस भयानक विश के आगे हमारी कोई भी उश्यदिक कारे नहीं कर रहे है महाराणीशी हनु अचानि कहा पाईगा हनुमा विश्यदिक करने पुष्पले कर दिरज रखे महाराणीशी अनुमान आता ही होगा अनुमान अनुमान देव गुरु ब्रहस्पती ने तो प्रवालदुई भी बता रहा था कि यहीं पर ही विश्यदिक करने पुष्प मिलेगा किन्तो मुझे समझ में ही नहीं आ रहा है कि विश्यदिक करने पुष्प कहा है हनुमान तुम प्रवाल द्वीप में ही हो ना कोई और द्वीप में तो नहीं आ गए हनुमान सुर्यास्त से पहली आ जाना अन्य था इनके प्राण बचाना असंभव हो जाएगा समय तो बहुत ही कम है मेरे पास सुर्यास्त होने में कुछ ही पहरशेश है सुर्यास्त से पहले मैं ढून ही लूँगा विशयले करनी पुष्प हम् अगर्ण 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 यह क्या हो रहा है मुझे लगता है विश्का प्रभाव अभी भी नहीं गया दे से मुझे अपने इच्छा शक्ती और द्रेट करनी होगी कहां है यह लाल रंग का विशयले करनी पुष्प हम् यह भी लाल रंग की ही है विशयले करनी पुष्प भी वहीं पर ही होंगे यह तो वो पुष्प नहीं है जो देव गुरु ने बताए थे और रंग करनी पुष्प नहीं है जो देव गुरु ने बताए थे महाराज अब नेत्र बंध मत करिए अब किसी भी परिस्तिती का सामना कर सकते हैं तेज श्वास लीजिए हाँ महाराज अब साहस मत छोड़िए महाराज परविश्का बहुत प्रभाव है मुझे कोई आश्य नहीं लग रही है कहीं सुमेरू के लिए आमवस्या ना बन जाए आज की ये पूर्णिमा राजवैद जी आपका ऐसा कहना अनुचित है वैद को अंतिम स्वास्तक जीवन के आशा को नहीं त्यागना चाहिए हनुमान आता ही होगा सब कुछ ठीक हो जाएगा इधर महराज की बिगड़ती दशा उधर हनुमान न जाने कहां उलचा होगा अर उस परेंद्रदेव का बुलावा पुर्णिमा के पश्चाद तुम इस पृत्वी पर एक शन भी और नहीं रह पाओ हे भगवान ना जाने क्या होने वाला है हे भगवान मुझे शक्ति और शांति प्रदान कीजिए मेरा हनुमान आएगा पिता और सब के लिए वो पुष्प ले कर आएगा मुझे विश्वास है मैं जाते जाते उसे अंतिमबार देखूँ मेरे पुत्र और सकुषल पती परमेश्वर को अंतिमबार कहां ढूंडू मैं उन्हें ये कैसी द्वनी है कौन है तू जलदेत्यों के मुख्या जलासुर के छित्र में कैसे प्रवेश कर गया तू जलासुर जलदेत्यों के मुख्या मेरे प्रिये महावली जलदत्यों बहार आओ ये देखो ये बालक छोटा सा कूमल देखवाला क्यों इस प्रकार घे रहे हैं मुझे क्या चाहते हैं आप सब हम तुझे चाहते हैं तुझे खाने में आनंद आएगा आप ज़े चलते हैं से अरे छोटा सा बालक तो परवत की तरह स्थीर हो गया है हुआ इतना कम समेशे इशे सुर्यास्त होने में और ये सब मेरा मार्ग रोक रहे हैं